हलो दोस्तों, वन वर्ड में आपका स्वागत है, मेरा नाम वैबव है और आज का हमारा वर्ड आफ दा डे है हो श्रैडिश तो आईए सबसे पहले हम सीखते हैं इस वर्ड को प्रनाउंस कैसे करना है तो अगर हम British style follow करते हैं तो हम बोलेंगे हो श्रैडिश मेरे साथ repeat करिए हो श्रैडिश अगर हम US style में बोलना चाहते हैं तो हम बोलेंगे हो श्रैडिश मेरे साथ repeat करिए हो श्रैडिश तो हम British English follow करते हैं तो हम बोलेंगे हो श्रैडिश host radish एक पौधा होता है जिससे ठंडा sauce बनता है तो यह एक पौधा होता है जिसकी पत्तियां हरी और लंबी होती है इसकी जड़ होती है वो सफेद होती है और स्वाद में कड़ भी होती है तो इसकी जड़ से जो sauce बनाई जाती है उसको host radish sauce बोलते है तो UK और Poland के देश में इसको roasted beef के साथ खाया जाता है तो चलिए अब हम एक example लेते हैं और समझते हैं इस word को sentence में कैसे use कर सकते हैं तो हम बोल सकते हैं I like eating roast beef and host radish sauce together इसका हिंदी में मतलब हुआ मुझे बुना हुआ beef और host radish sauce साथ में खाना पसंद है तो दोस्तों आज आपने सीखा host radish word का मतलब क्या है और उसको हम sentence में किस तरह से use कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपके वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like कीचिए अगर आपके पास कोई और अक्छा example है तो comment में बताइए और मेरी चैनल वन वर्ड को subscribe कीचिए तैंक यू